कॉंग्रेस अध्यक्ष मलिकार जुन खरगे ने देश में सम्विधान को बदलने के प्रयासों पर चेतावनी दी है। उनके अनुसार अगर लोग एक जुट होकर मजबूती से खड़े नहीं हुए तो भारत में निश्चीत रूप से ताना शाही का सामना करना पड़ेगा। कॉंग्रेस अध्यक्ष मलिकार जुन खरगे के वैक्तव्य के अनुसार अगर लोग आगामी चुनाव में मजबूती से एक जुट नहीं होते हैं तो भारत में निश्चीत रूप से ताना शाही होगी। विपक्षी नेता का आरोप है कि समविधान को बदलने के प्रयास हो रहे हैं जो की एक खतरनाक संकेत हो सकता है। खरगे ने इस बात को भी उजागर किया कि अगर समविधान बचा रहेगा तो देश की एकता और लोकतंत्र दोनों ही सुरक्षित रहेंगे। इसके साथ ही प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की तारिफ करते हुए भी खरगे ने विपक्षी नेताओं पर E.D. का उपयोग करने का सवाल उठाया।